अस्सलाम वालेकुम dear learners and entrepreneurs, welcome in the video. बात हो रही है blue ocean strategy, creating an uncontested market and making the competition irrelevant. ये स्ट्रैटेजी हमने बताई थी कि एक uh, किताब आई है और जो किताब है बेशक थोड़ी सी पुरानी हो गई है, बट उसके अंदर ये जो स्ट्रैटेजी है ये स्ट्रैटेजी बहुत इंटरेस्टिंग है और ये स्ट्रैटेजी ख़ास तौर पे uh, वो एंटरप्रेन्योर्स जो अभी अपना बिज़नेस शुरू करने लगे हैं और ख़ास तौर पे जो डाइवर्सिफिकेशन के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए ये एक बहुत इंटरेस्टिंग टूल हो सकता है Blue Ocean Strategy, कि किस तरह से you can create your own market, number two how you can make the competition irrelevant, and number three how you can go for value innovation while offering value and differentiate uh, value and cost simultaneously. Uh, हम uh, बात कर चुके हैं कि तीन कोर प्रिंसिपल्स हैं, उन्हीं तीन कोर प्रिंसिपल्स को थोड़ा सा और एक्सप्लोर कर देते हैं। मिसाल के तौर पर हमने कहा था कि पहला जो कोर प्रिंसिपल है वो है reconstruct your market. Market boundaries में अगर हम बाउंड्रीज ऑफ कंपटीशन देखें तो if you look at your screen तो आपके पास बाउंड्रीज ऑफ कंपटीशन में क्या होता है, आप किस इंडस्ट्री में मूव कर रहे हैं, आपका स्ट्रेटेजिक ग्रुप क्या है, आपके सप्लायर्स या बायर ग्रुप्स कौन से हैं, आपके जो प्रोडक्ट और सर्विस है उसकी ऑफरिंग्स क्या हैं, आप जो फंक्शनल एंड इमोशनल ओरिएंटेशन है किसी भी इंडस्ट्री की वो क्या है, टाइम एंड ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं। यही तमाम चीज़ें होती हैं जो बेसिकली आपका कंपटीशन डिफाइन कर रही होती हैं, बाउंड्रीज डिफाइन कर रही होती हैं। अब आ जाते हैं कि अगर आप तो कन्वेंशनल यानी रेड ओशन में है जिसमें हेड टू हेड कंपटीशन है, तो उसमें अगर आप इंडस्ट्री में होते हैं तो आप क्या कर रहे होते हैं। अगर आप इंडस्ट्री में होते हैं तो आप फोकस कर रहे होते हैं कि आपके जो दूसरे कंपेटिटर्स हैं, आपके जो राइवल्स हैं वो क्या कर रहे हैं। फिर आप फोकस कर रहे होते हैं कि जो आपके इर्द गिर्द आपके जो कंपेटिटर्स हैं जिनके साथ आपकी स्ट्रेटेजिक पोजिशनिंग है, what they are basically doing, उनकी स्ट्रेटेजिक पोजीशन क्या है। आप फोकस कर रहे होते हैं कि आपके जो सप्लायर्स हैं वो आपको क्या ऑफ़र कर रहे हैं। आप फोकस कर रहे होते हैं कि किस तरह आपने मैक्सिमाइज़ करनी है value of your product and service while living in the industry, या दूसरी तरफ आपने किस तरह से कॉस्ट को आप जो है वो रिड्यूस करना है, आपने परफॉर्मेंस को और प्लस प्राइस को किस तरह से ट्रेड ऑफ करना है, और आप फोकस कर रहे होते हैं कि इर्द गिर्द जितना भी इन्वायरमेंट है उस इन्वायरमेंट के अंदर रहते हुए टाइम एंड ट्रेंड को किस तरह से आप एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। सो, ये तमाम के तमाम स्ट्रेटजी ऑप्शंस आपके पास होते हैं when you are in a conventional mode where you have head to head competition, जिसको हमने रेड ओशन का नाम दिया था। अब आ जाते हैं रिकंस्ट्रक्टिंग द मार्केट बाउंड्रीज. मिसाल के तौर पे सबसे बेहतर ऑप्शन क्या है, अगर आप ग्रो करना चाहते हैं या आप किसी ऐसी इंडस्ट्री में नहीं जाना चाहते कि जिस इंडस्ट्री में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, तो Blue Ocean Strategy में रिकंस्ट्रक्ट कैसे हो सकता है? Very interestingly, look across the alternate industries. आपकी इंडस्ट्री के साथ जितनी भी रेलेवेंट इंडस्ट्रीज़ हैं, करीब करीब जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं या उसकी जो सब इंडस्ट्रीज़ हैं, आप उनको भी देखिए और उनकी तरफ भी मूव कर सकते हैं आप। फिर उसके बाद why only strategic groups. अगर आप इंडस्ट्री के अंदर हैं तो इंडस्ट्री के अंदर दूसरे जो लीडिंग ग्रुप्स हैं या ऑल्टरनेट इंडस्ट्री के जो स्ट्रेटेजिक ग्रुप्स हैं, आप उनको भी फोकस कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपके पास जो सप्लायर्स हैं, इंडस्ट्री के अंदर लीडिंग सप्लायर्स हैं, उनको फोकस करने की बजाय आप क्यों नहीं नए सप्लायर्स ढूंढते हैं? नए सप्लायर्स के पास हो सकता है कि नई ऑप्शंस भी, नई प्रोडक्ट भी, नई सप्लाईज भी मौजूद हों। उसके अलावा आपके पास जो आपकी प्रोडक्ट या जो आपकी सर्विस है, क्या आप उस प्रोडक्ट या सर्विस के साथ कोई और कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट या कॉम्प्लीमेंट्री सर्विस ऑफ़र कर सकते हैं? क्या आपकी जो ऑफरिंग्स है उससे आप बियॉन्ड जा सकते हैं? फिर इसके अलावा जो आपके इमोशनल या फंक्शनल एरियाज़ हैं, वो चाहे आपके प्रोडक्ट के हैं, सर्विस के हैं या आपकी इंडस्ट्री के हैं, क्या आप अपनी ओरिएंटेशन चेंज कर सकते हैं? एंड इन अदर वर्ड्स, बजाय इसके कि आप एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को एज uh, गिवन लें कि ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, ये ऐसे ही रहना है और यहीं से अपॉर्चुनिटीज़ एंड थ्रेट आएंगी, कि आप अपना एक्सटर्नल एनवायरनमेंट रीडिज़ाइन कर सकते हैं अपने इर्द गिर्द। और ऐसा हुआ है। जितनी भी इनोवेटिव प्रोडक्ट्स हैं जो कस्टमर्स ने कभी सोची भी नहीं थी, जब वो मार्केट में आई हैं तो बेसिकली वो Blue Ocean के तहत ही आई हैं, यानी उनमें वैल्यू भी थी, कॉस्ट जो है वो स्लोली एंड ग्रेजुअली, अब हम देखते हैं बहुत सी ऐसी चीज़ें जो बहुत इनोवेटिव थी पहले, अब उनकी कॉस्ट काफ़ी हद तक रिड्यूस हो गई है। उन्होंने मार्केट के अंदर अपनी नई इंडस्ट्री डेवलप की, उन्होंने मार्केट के अंदर नई सर्विसेज डेवलप की, उन्होंने प्रोडक्ट के साथ ऐसी कॉम्प्लीमेंट्री सर्विसेज जो है वो ज्वाइन कर दी हैं कि जिसकी वजह से हम एक प्रोडक्ट लेते हैं तो दूसरी प्रोडक्ट भी हमें उसके साथ लेनी पड़ती हैं। सो, अगर आप इसी फ्रेमवर्क, इसी टूल को उठाएं और उठाकर आप मार्केट असेस करना शुरू करें तो you will get an idea कि एंटरप्रेन्योर्स कितने स्मार्ट और कितने जीनियस होते हैं कि when they come up with the idea, they can come up with the idea in a way कि आपके जहन में भी नहीं होगा और फिर बाद में कुछ अरसे के बाद वो प्रोडक्ट या वो सर्विस आपके लिए बहुत एसेंशियल बल्कि आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है। Second core principle, reach beyond the existing demand. यानी आपके पास जितने आपके कस्टमर्स हैं, आप समझते हैं कि सिर्फ वही कस्टमर्स हैं और उन्हीं कस्टमर्स के ऊपर आपने काम करना है। वो कस्टमर्स की जो मार्केट शेयर है या वो आप लेके जाएंगे या वो आपके कंपेटिटर्स लेके जाएंगे। Blue Ocean कहती है go to some uncontested space जहाँ पर कस्टमर्स के पास ऑप्शंस कम से कम मौजूद हैं, या फिर आप अपनी कस्टमर बेस बढ़ाइए। अच्छा, कस्टमर बेस बढ़ाई किस तरह से जा सकती है? कस्टमर बेस इस तरह से बढ़ाई जा सकती है कि आपने वो सेगमेंट्स जो अभी तक केटर नहीं किए, आप उन सेगमेंट्स में जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, हम बात करते हैं बैंक्स की। पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा एरिया, बहुत बड़े, अ, जिसे कहते हैं ना पॉपुलेशन का जो एक पोर्शन है, उनके पास बैंकिंग फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं थी। उनके पास बैंक्स में अकाउंट ओपन करने के लिए, अ, गारंटीज़ नहीं थी, वो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, उनको लिखना पढ़ना ज़्यादा नहीं आता था। अब आप समझ सकते हैं कि हम किन सर्विसेज की तरफ ऑफ़र कर रहे हैं। ये जितनी भी सर्विसेज मोबाइल कैश सर्विसेज आई हैं, बेसिकली इन्होंने आते ही उस, अ, मार्केट को कैप्चर कर लिया है कि जिस मार्केट में लोगों के पास बैंक अकाउंट्स नहीं थे और उनकी नीड्स बहुत छोटी थी, एक एक दो दो तीन तीन चार चार हज़ार रुपए की नीड्स थी। तो सारी की सारी नीड्स, सारी की सारी मार्केट कैप्चर कर ली बहुत सी मोबाइल सर्विसेज ने कि बैंक्स को भी अब आना पड़ा इस तरफ, और अब मोबाइल के थ्रू मनी ट्रांसफ़र आसान हो गया है। अब तो जिसका बैंक अकाउंट नहीं भी है वो अपना मोबाइल के थ्रू अपने मोबाइल नंबर पर अपना बैंक अकाउंट ओपन करता है और बैंकिंग सर्विसेज को एंजॉय कर रहा है। See how they had created their own market and how they had increased the customer base. अच्छा, reaching beyond the existing market के अंदर, अ, उन्होंने कस्टमर की कैटेगराइजेशन आपको बताई है, यानी कुछ कस्टमर्स आपके कोर कस्टमर्स होंगे, कुछ आपके नॉन कस्टमर्स होंगे, कुछ कस्टमर्स होते हैं जो जल्दी ही आपके नॉन कस्टमर्स बन जाते हैं, कुछ होते हैं जो आपके कस्टमर्स बिल्कुल रिफ्यूजिंग कस्टमर्स होते हैं, आप जितना मर्जी उस पर फोकस करें वो कस्टमर्स आपकी तरफ नहीं आते हैं। सो कस्टमर्स को देखिए, core, non customers, non to be, soon to be non customers और रिफ्यूजिंग कस्टमर्स, और इसके बीच में कोशिश ये करें कि आप जो अभी तक नॉन कस्टमर्स थे जिनको आप फोकस नहीं कर सके, आप उनकी तरफ जाइए, इंक्रीज योर कस्टमर बेस। इसी कस्टमर टाइप को उन्होंने बुक के अंदर एक्सप्लेन किया है three tiers of non customers के तौर पर। आप अपने नॉन कस्टमर्स को देखना शुरू कीजिए। आपकी मार्केट है, आपके first tier, second tier, third tier customers हैं। कुछ कस्टमर्स आपकी प्रोडक्ट को अभी तक आप यहाँ तक उन तक पहुँच नहीं पाए हैं या आपका उन तक पैगाम नहीं पहुँच पाए हैं, उनकी डिमांड आप तक नहीं पहुँच पाई। कुछ कस्टमर्स ऐसे हैं जो आपकी रीच से बाहर हैं। कुछ जिस तरह रीजनल मार्केट्स हैं, अभी तक हो सकता है आप अपने रीजन में ऑपरेट करें, आपने बाहर की रीजनल मार्केट्स को एक्सप्लोर ना किया हो। और कुछ कस्टमर्स ऐसे होते हैं जो आपकी प्रोडक्ट और सर्विस को एज एन ऑल्टरनेट इस्तेमाल कर सकते हैं। So look at your different first, second, third tier of customers, try to increase your customer base, और अभी तक जो कस्टमर्स आपने एक्सप्लोर नहीं किए उन कस्टमर्स को देखिए। Third core principle of Blue Ocean Strategy, get the strategic sequence right. If you look at your screen, चेकलिस्ट है, आप अपने आप से ये तमाम सवाल पूछ सकते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर कि आपके पास जो आपका सप्लायर है, ठीक है, आपका जो सप्लायर है वो जो आपको यूटिलिटी ऑफ़र कर रहा है, जो प्राइस ऑफ़र कर रहा है, जो सप्लाई की क्वालिटी ऑफ़र कर रहा है, वो अच्छी है, बुरी है, आपके बिजनेस आइडिया के साथ जा रही है कि नहीं जा रही, yes, no, no, rethink about the strategy. Likewise जो प्राइस है, वो प्राइस जो है वो आपका बायर आपसे वो, यानी आप जब आपका जो कस्टमर है वो कस्टमर आपसे वो प्राइस ले सकता है, नहीं ले सकता, आप उसको वो प्राइस सूट करती है कि नहीं करती, if yes no rethink about it. पहले हाफ में आपका जो बायर है वो आपका कस्टमर भी हो सकता है और आप खुद भी बायर हो सकते हैं अगर आप किसी सप्लायर से ख़रीद रहे हैं। आपका बायर आपकी प्रोडक्ट की यूटिलिटी को समझता है, आपका जो सप्लायर है क्या वो आपको कोई यूटिलिटी ऑफर कर रहा है, आपकी प्राइस कंपैटिबल है, क्या सप्लायर्स आपको जिस प्राइस पे दे रहे हैं उस प्राइस के ऊपर आप मज़ीद अगर काम करते हैं, थोड़ी सी यानी प्रोडक्शन करते हैं तो प्रोडक्शन के बाद जो प्राइस ऑफर कर रहे हैं या आपका जो कस्टमर है वो आपसे प्राइस क्या डिमांड करता है, एक्सेसिबल है, आप जा सकते हैं, ऑफर कर सकते हैं, yes no rethink about it. Cost, जितनी भी कॉस्ट प्रोडक्शन कॉस्ट है आपकी, वो प्रोडक्शन कॉस्ट आपके प्रॉफिट मार्जिन को, आपके कंपेटिटिव एडवांटेज को, आपकी स्ट्रेटेजिक पोजीशन को, जो डिफ्रेंसिएशन या कॉस्ट के दरमियान में है, वैल्यू इनोवेशन, उसको एड्रेस कर रही है कि नहीं कर रही। If yes go ahead, if no rethink about it. Adaptation की उन्होंने बात की है कि कौन कौन से हर्डल्स आपको आ रहे हैं, आपके एनवायरनमेंट में क्या चेंज हो रही है, आपने उन चेंज को एड्रेस करना है। अगर चेंज के साथ आप कोप अप कर सकते हैं go ahead, go for this idea, if no just rethink about it. यानी बार बार आप अपने कस्टमर सप्लायर से लेकर, प्राइस से लेकर, कॉस्ट से लेकर, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अडॉप्शन से लेकर इन तमाम प्रोसेसेस को देख रहे हैं and that is your strategic sequence. Purpose क्या है? Create an uncontested market, making the competition irrelevant and in increasing your customer base, increasing your demand, rather creating your own demand. You will get a viable business idea based on Blue Ocean Strategy. बात करते हैं स्ट्रेटजी कैनवस की। ये भी एक फ्रेमवर्क है जो उन्होंने ऑफर किया है। उन्होंने कहा है कि कैनवस बना लें। मल्टीपल इसके अंदर और भी टूल्स हैं, हम क्विकली आपके लिए रैप अप कर रहे हैं कि वो टूल्स जो आप बहुत आसानी से जिनको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। स्ट्रेटजी कैनवस में क्या है, उन्होंने कहा है कि जी एक कैनवस लें और उसमें डिफरेंट फैक्टर्स जो हैं वो आइडेंटिफाई कर लें कि एक इंडस्ट्री कितने फैक्टर्स के ऊपर कम्पीट कर रही है। If you look at your screen, मिसाल के तौर पे हमने कहा है कि इंडस्ट्री में प्राइस हो सकती है, आपकी इंडस्ट्री का इकोसिस्टम हो सकता है, आपकी मार्केटिंग, क्वालिटी, आपकी जो प्रोडक्ट है उसकी लेगेसी है, प्रोडक्ट के डिज़ाइन की या प्रोडक्शन की कम्प्लेक्सिटी है, प्रोडक्ट की क्या रेंज है, इस तरह के जितने भी डिफरेंट फैक्टर्स हैं आप उन फैक्टर्स को रखिए और देखिए कि आपकी मार्केट जो है वो मार्केट इस वक्त कहाँ पर किस तरह से ऑपरेट कर रही है। इसी स्ट्रैटेजी कैनवस में आपने जो आप फर्स्ट लाइन देख रहे हैं दैट वो इंडस्ट्री की है, और जो हाई के ऊपर है बेसिकली वो आपकी मार्केट है, अनकंटेस्टेड मार्केट है, जिसमें आप इंडस्ट्री से हट के परफॉर्म करना चाहते हैं। ये भी आपने देखना है कि आप कंपटीशन के किन किन फैक्टर्स में किस किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। इस कैनवस के साथ साथ एक और जो ऑफ़र करते हैं ये बुक के अंदर कि आपने इस Blue Ocean Strategy को या इस कैनवस के ऊपर जिस तरह भी आपने परफॉर्म करना है, अचीव करने के लिए क्या स्ट्रैटेजीज हो सकती हैं। तो उन्होंने कहा कि वाई नॉट कि आप चार एक्शंस कर सकते हैं, rise, eliminate, reduce and create. यानी इन अदर वर्ड्स आप ये देखिए किन ऐसे ऐसे फैक्टर्स हैं जो कैनवस में आपको नज़र आ रहे हैं जिन के ऊपर आपकी इंडस्ट्री बेस कर रही है और आपने उन स्टैंडर्ड्स को उन स्टैंडर्ड्स को बढ़ाना है, यानी उनसे आगे जाना है। लाइकवाइज कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो आपकी इंडस्ट्री के अंदर प्रिवेल कर रहे हैं जिन स्टैंडर्ड्स को आप रिड्यूस भी कर सकते हैं। लाइकवाइज कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो आप फॉर ग्रांटेड ले रहे हैं या इंडस्ट्री फॉर ग्रांटेड ले रही है और आपने उन फैक्टर्स को एलिमिनेट करना है। और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो इंडस्ट्री ऑफ़र कर रही है, आप ऑफ़र नहीं कर रहे या आपकी इंडस्ट्री ऑफ़र नहीं कर रही लेकिन आप ऑफ़र कर सकते हैं। So rise, eliminate, reduce and create, and create your own value curve, create your own uncontested market while offering value innovation. Blue Ocean, the conclusion is कि Blue Ocean Strategy एक बहुत इंटरेस्टिंग स्ट्रैटेजी है। पर्पस क्या था आपसे शेयर करने का? पर्पस ये था कि आप मुख्तलिफ स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस आपके पास हों, छोटे छोटे क्विक फ्रेम ऑफ रेफरेंसेस आपके पास हों, ताकि आप जब फैसला कर रहे हों, चाहे आइडिया इवैल्यूएट कर रहे हों, चाहे वेंचर चला रहे हों, चाहे ग्रो कर रहे हों, और चाहे आप अपने बिज़नेस को ग्लोबली लेके जाना चाह रहे हों, आपके पास छोटे छोटे टूल्स होने चाहिए जिन टूल्स के ऊपर आप अपने बिज़नेस आइडिया या बिज़नेस को इवैल्यूएट कर सकें, एक सस्टेनेबल कंपेटिटिव एडवांटेज अचीव कर सकें और आपका बिज़नेस ज़्यादा लंबे अरसे तक चल सके। So Blue Ocean Strategy is strongly recommended. आप इसको पढ़ें, ज़रूर एक्सप्लोर करें। इसमें कुछ और भी फ्रेम ऑफ रेफरेंसेस हैं जो आपको बहुत हेल्प कर सकते हैं आपकी कॉग्निटिव यानी आपकी थिंकिंग प्रोसेस के अंदर। Thank you very much. See you in the next video.